T V town की खूबसूरत एक्ट्रेस और बिग बॉस की एक्स कंटेस्टेंट रह चुकी rashmi desai अपनी पर्सनल लाइफ के चलते हमेशा से ही लाइमलाइट में बनी रही हैं। जहां एक ओर rashmi desai की शादीशुदा जिंदगी कुछ खास नहीं रही, तो वहीं उनकी ये शादी आखिरकार किस वजह से टूटी थी, इसकी खबरें भी सामने आई हैं। जी हां दोस्तों, आपको बता दें लॉकडाउन के चलते एक बार फिर से rashmi desai की ज़िंदगी से जुड़े पुराने किस्से वायरल हो रहे हैं। जहां एक ओर rashmi desai और nandish sandhu की लव स्टोरी काफ़ी फेमस रही है, तो वहीं इन दोनों की जब शादी टूटी तो फैंस को भी एक बड़ा झटका लगा। ऐसे में आपको बता दें आखिर क्या वजह थी जिसकी वजह से ये दोनों अलग हो गए। दरअसल एक समय ऐसा भी था जब rashmi desai और nandish sandhu T V town industry के क्यूटेस्ट कपल्स में से एक गिने जाते थे। वहीं साल दो हज़ार बारह में इन दोनों ने शादी कर ली, लेकिन चार साल के बाद ही नंदिश और रश्मि के रास्ते अलग हो गए। इन दोनों ने एक दूसरे से तलाक ले लिया। तो वहीं आखिरकार ऐसा क्यों हुआ ये भी आपको बताते हैं। दरअसल आपको बता दें रिपोर्ट्स के मुताबिक सामने आया था कि मॉडल अंकिता शौरी की वजह से इन दोनों की शादी टूट गई थी। जी हाँ, रिपोर्ट्स के मुताबिक सामने आया कि अंकिता शौरी और nandish sandhu को कई बार कई इवेंट्स में साथ में देखा गया था और उस दौरान से इन दोनों की लिंकअप की खबरें सामने आने लगी थी और इसी की वजह से रश्मि और नंदिश के रिश्ते में दरार आती हुई नजर आ रही थी। इन दोनों में दूरियां बढ़ती जा रही थीं, तो वहीं आगे चलकर रश्मि और नंदिश ने एक अहम फैसला ले लिया। दरअसल आपको बता दें rashmi desai के बारे में तो rashmi desai को अंकिता और नंदिश की ये नज़दीकियां बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही थीं। वही रिपोर्ट्स के मुताबिक ये भी सामने आया कि रश्मि अपने और नंदिश के रिश्ते को ठीक भी करना चाहती थी, लेकिन अंकिता की वजह से उन्होंने अपने इस फैसले को बदल लिया था और बाद में ये दोनों अलग हो गए। जानकारी के लिए आपको बता दें कि अंकिता हमेशा ही सोशल मीडिया पर एक्टिव रहती हैं और अपनी बोल्ड और खूबसूरत तस्वीरों के लिए जानी जाती हैं। सोशल मीडिया पर हमेशा ही उनकी ये तस्वीरें वायरल होती ही रहती हैं। वहीं साथ ही साथ आपको ये भी बता दें कि अंकिता शौरी ने साल दो हज़ार ग्यारह में beauty pageant Miss India International का खिताब भी अपने नाम किया था। लेकिन आज के समय में अंकिता काफ़ी सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं, तो वहीं अपनी खूबसूरत और बोल्ड तस्वीरें शेयर करती हुई नजर आ रही हैं। हमारी इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT nine news.